हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। सो, मैं आपकी फ्रेंड्स फिर लेकर आई हूँ एक क्वेश्चन। सो, हम आज जिस क्वेश्चन के बारे में डिस्कशन करेंगे वो है विटामिन से, एंड ये आया है unit number one. Unit number one से है biochemistry, okay, and CSIR का पेपर है, CSIR UGC NET 2019 का। अभी जो हाल में दिसंबर में जो पेपर हुआ था उससे ये क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर टेन। तो फ्रेंड्स अब आपको I hope कि समझ में आ गया होगा कि ये क्वेश्चन कहाँ से लिया गया है एंड किस यूनिट से है। सो फ्रेंड्स इसमें हमें सिर्फ जो है क्या करना था, मैच करना था। कुछ जो है डिजीज़ दी हुई थी उन्हें विटामिन से मैच करना था कि ये डिजीज़ किस विटामिन से, किस विटामिन की deficiency की वजह से हो रही है। सो फ्रेंड्स इसमें जो है आपको जो है विटामिन, चार विटामिन हमें जो है इसमें दी हुई थी। Number one vitamin A, vitamin B twelve, vitamin D, vitamin K. और इन चारों के बारे में हम बचपन से पढ़ते आते हैं, लेकिन हमें फिर भी याद नहीं होता कि भाई कौन सी डिजीज़ किसकी है। तो आज इसी के बारे में है ये वीडियो। सो ये विटामिन ए, ए के बारे में आपने पढ़ा होगा कि ये किस, इसकी वजह से जो है क्या होता है, कौन सा डिजीज होता है, वो होता है नाइट ब्लाइंडनेस। विटामिन ए की वजह से होता है नाइट ब्लाइंडनेस, ओके। तो नाइट ब्लाइंडनेस जो है ऑप्शन वन में भी मैच कर रहा है, टू में भी एंड थ्री में भी, लेकिन फोर में नहीं कर रहा है, इसलिए ये हो जाएगा रॉन्ग। अब इसके बाद, बाद आता है विटामिन डी। विटामिन डी के बारे में भी आपको पता होता है कि विटामिन डी जैसे बोलते हैं कि सन के प्रेजेंस में रहो, सूरज के पास, सूरज धूप लो, आपको विटामिन डी मिलेगी, हड्डियाँ मजबूत रहेंगी, ऐसा कुछ। तो फ्रेंड्स ये जो है किससे मैच हो जाएगा, विटामिन डी हो जाएगा रिकेट्स से मैच। जो थर्ड का डी है, थर्ड का डी हमें मिल रहा है, ए में मिल रहा है, ठीक है, दो में भी मिल रहा है, लेकिन जो है तीन में नहीं मिल रहा, तीन में बी है, इसलिए ये रॉन्ग हो जाएगा। तो हमने यहाँ से क्या कर लिया, दो ऑप्शन को एलिमिनेट कर लिया। अब बचे हमारे पास दो ऑप्शन, एक और दो। अब इनको कैसे करें कि भाई जो है आपने के के बारे में पढ़ा होगा कि के क्या होता है, के क्लोटिंग के लिए होता है, ठीक है, क्लोटिंग के लिए, ओके। तो इसमें जो है अगर जो है हीम, ये किससे रिलेटेड हो जाएगा, हीम और ब्लड जो है हीम, तो हेमरेजिंग, हेमरेजिंग अगर ये मैच कर जाएगा डी से, विटामिन के, सॉरी विटामिन के की वजह से क्या हो रहा है, हेमरेजिंग हो रहा है। तो सब डर्मल, सब डर्मल हेमरेजिंग किसकी वजह से होगा, विटामिन के की deficiency की वजह से होगा।
और जो तो इस ये जो है एक फोर का बी किसमें मिल रहा था? फोर का बी मिल रहा था सिर्फ वन में। फोर का बी जो है किसमें था? सिर्फ और सिर्फ बी में था। यहीं से हमारा जो है ऑप्शन नंबर वन सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर वन हमारा यहाँ से सही हो जाएगा। एंड जो विटामिन बी ट्वेल्व था वो जो है एनीमिया करता है, ब्लड की कमी जिसे बोलते हैं एनीमिया, ब्लड की कमी। परनीसियस एनीमिया किसकी deficiency से होगा? वो होगा बी ट्वेल्व की deficiency से। आई होप कि अब आपको समझ आ गया होगा कि इसमें जो है हमें क्या करना था और किस तरह से एलिमिनेट करने थे। तो उसके बाद में ऑप्शन नंबर वन हमारा हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब इसके बाद आता है, यहाँ पे भी यही दिया हुआ है किस तरह से था ये एंड ऑप्शन कौन सा सही था, option number one is correct answer. And अब आता है अगर हम इनके अगर हम इन डिजीज़ को विटामिन्स को डिटेल में पढ़ें तो क्या होगा। अब आता है vitamin vitamin A. Vitamin A की वजह से होता है नाइट ब्लाइंडनेस एंड नेक्टेलोपिया। नेक्टेलोपिया भी इसको हम कहते हैं, नेक्टोलोपिया भी याद रखना, इसका दूसरा नाम नेक्टोलेपिया। आई होप कि आई थिंक कि अगली बार जो है नेक्टोलेपिया आ जाए विटामिन ए से मैच करने के लिए या कुछ भी हो सकता है। तो also called night night blindness and is a condition making is it difficult और impossible to see in relatively low light. या तो लो लाइट, अगर लाइट कम है, लो लाइट है तो उसमें या तो ऐसे पेशेंट को दिखता ही नहीं है, इम्पॉसिबल होता है देखना, या फिर जो है उसको जो है डिफ़िकल्टी होती है देखने में। एंड सेकंड हमारे पास आता है, सेकंड आता है बी ट्वेल्व। बी ट्वेल्व की वजह, deficiency की वजह से क्या हो रहा था, पर्नीसियस एनीमिया। एनीमिया का आपको पता ही है, पर्नीसियस एनीमिया यही हो जाएगा। एंड ब्लड की कमी, ब्लड की कमी होना, pernicious anaemia is a type of blood disorder caused when the body does not make enough red blood cell due to lack of vitamin B12. Vitamin B12 की जब लैक होती है, कमी होती है, तो उसकी वजह से जो है इनफ अमाउंट में जो है आरबीसी का प्रोडक्शन नहीं होता, आरबीसी सेल नहीं बन पाती। यही होता है पर्नीसियस एनीमिया। और ये किसकी deficiency से हो रहा है, ये हो रहा है बी ट्वेल्व की। अब हमारे पास थर्ड आता है थर्ड आता है हमारा रिकेट्स। ओके, तो जो हमारा थर्ड ऑप्शन था वो था डी, विटामिन डी की deficiency से हो रहा था rickets. Okay, and rickets is the softening and weakening of bones in children. Okay, तो bones in children usually because usually because of an extreme and prolonged vitamin D deficiency. अगर बहुत दिनों से विटामिन डी की कमी है तो उसमें क्या हो जाएगा, जो बोन होंगी वे क्या हो जाएँगी, वे हो जाएँगी सॉफ्टनिंग एंड वीकनिंग, वो बहुत ज़्यादा जो है कमज़ोर हो जाएँगी एंड बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएँगी जो हमारी बोन्स होंगी, जो हमारी हड्डियाँ होंगी। इसलिए जो है विटामिन डी की कमी कभी नहीं होनी चाहिए फॉर फॉर हमारी हेल्थ। एंड जो सेकंड ऑप्शन है वो है rare inherited problem also can cause rickets. Inherit भी हो सकता है, इनहेरिटेड प्रॉब्लम की वजह से भी जो है हमें जो है रिकेट्स हो सकता है। एंड ऑप्शन नंबर ये पॉइंट थर्ड जो है वो क्या है, vitamin D help your child's baby absorb calcium. तो ये क्या करता है कि विटामिन डी जो है हेल्प करता है जो एंड फॉस्फोरस फ्रॉम फूड। तो विटामिन डी हेल्प करता है फॉस्फोरस और कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने में। कहाँ से एब्जॉर्ब करेगा, वो करेगा फूड से। तो ये जो है क्या करता है, ये कैल्शियम एंड फॉस्फोरस को एब्जॉर्ब करने में काम आता है फूड से जो एब्जॉर्ब होता है। ओके, एंड आई होप कि आपको समझ आ रहा है। एंड विटामिन के के बारे में अगर हम बात करें, ये हमारा फोर ऑप्शन था। तो विटामिन के जो जिसकी deficiency से होता है सबडर्मल हेमरेंजिंग, हेमरेंजिंग ही मारा है तो ब्लड से ही रिलेटेड होगा। विटामिन के deficiency ब्लीडिंग, तो इससे ब्लीडिंग और इसका दूसरा नाम क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा V K D B. V K D B also known as heme heme haemorrhaging जिंग disease of the newborn. ये क्या होता है कि न्यू बॉर्न बेबीज़ में होता है, न्यू बॉर्न बेबी में विटामिन के की कमी होती है जिसकी वजह से ये डिजीज़ हमें देखने को मिलती है। इसका नाम होता है subdermal haemorrhaging and is a condition in which, किसकी वजह से हो रहा है, is a condition in which newborn babies bleed uncontrollably because they do not have enough vitamin K in their body. Okay, तो आई होप के समझ में आ रहा हो आपको कि विटामिन के जो है वो इनफ अमाउंट में नहीं बन पाता। जो बेबीज़ होते हैं उनके अंदर इनफ अमाउंट में विटामिन के नहीं बन पाता क्योंकि वो अभी अभी बॉर्न हुए हैं, उनके अंदर सभी जो है इतनी जो है कैपेसिटी नहीं होती कि वो इतनी अमाउंट में विटामिन के बना पाएँ, इसीलिए जो है उनके अंदर जो है deficiency हो जाती है और deficiency की वजह से उनके उन्हें डिजीज हो जाता है वी के डी बी। ओके, और इसमें होता क्या है कि babies blood uncontrollably, okay, uncontrollably होता है and because they do not have enough vitamin K in their body. I hope कि आपको ये सारा कुछ जो है समझ में आ गया हो, ये कि किस तरह से ये विटामिन्स हैं, किस तरह से इनकी deficiency से डिजीज़ हो रहे हैं एंड ये सभी जो है डिटेल्स में हम पढ़ लिए। इसके बाद जो है मैंने कुछ यहाँ पे लिस्ट दी हुई हैं जिनसे आप अदर विटामिन्स के बारे में भी पढ़ सकते हैं, उनकी deficiency के बारे में पढ़ सकते हैं। आप यहाँ से जो है स्क्रीनशॉट लेके आप जो है लर्न कर सकते हैं कि किस तरह से विटामिन, अगर विटामिन ए होगा तो उसकी वजह से क्या होगा, विटामिन ए की वजह से क्या हो रहा है, विटामिन ए की वजह से हो रहा है loss vision and vitamin B की वजह से, बी वन की वजह से beriberi, vitamin C scurvy रोग हो रहा है, विटामिन डी की वजह से रिकेट्स, विटामिन सी की वजह से bone and tooth decay and उसमें जो है बोन्स एंड दांत जो हैं बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाते हैं, डीके हो जाते हैं। एंड गोइटर होता है जो आयोडीन होता है उसकी deficiency से एंड आयरन की deficiency से तो आपको पता ही होगा एनीमिया होता है, एनीमिया एंड ब्लड की कमी जिसे हम कहते हैं। और इसके सिम्टम्स, सिम्टम्स भी दिए गए हैं, जैसे एनीमिया होने की वजह से जो है क्या होगा, वो वीकनेस जो है देखने को मिलेगी। तो आप ये लर्न कर सकते हैं सिम्टम्स भी इसके यहाँ से। एंड उसके बाद एक ये टेबल है जिसके अंदर थर्टीन विटामिन्स दी हुई है। एंड सबसे बड़ी बात कि यहाँ पे जो है विटामिन्स के नाम भी हैं, जैसे थियामीन है B one, thiamine B one के लिए बी वन को हम जो है थियामीन कहेंगे, बी टू को हम रेफी रेफ लेविन कहेंगे। एंड इसकी वजह से गोल्स्टर हो गया, जैसे कि मैंने अभी बताए भी थे काफ़ी नाम आपको। एंड विटामिन थर्ड की वजह से निएसिन, विटामिन थर्ड क्या है, विटामिन थर्ड का जो नाम है वो है निएसिन। एंड प्लेग्रा होगा विटामिन सिक्स की वजह से पायरिडोक्सिन, विटामिन सिक्स को हम कहेंगे पायरिडोक्सिन। एनीमिया जिसकी वजह से हो रहा है विटामिन, जो कि हमने अभी पढ़ा भी था। And vitamin B twelve cyanocobalamin, जिसके एलेमाइन यहाँ से ही है कि एनीमिया हो रहा है, पर्नीसियस एनीमिया हो रहा है। विटामिन बी नाइन की वजह से फोलिक एसिड, जिसे हम क्या कहते हैं, फोलिक एसिड कहते हैं। फोलिक एसिड हमने फोलिक एसिड पहले भी हम एक बार पढ़ चुके हैं अपनी वीडियोस में। एंड एनीमिया जिसकी वजह से क्या हो रहा है, एनीमिया हो रहा है। पैल्टोथेनिक एसिड बर्निंग फीट होता है। बायोटिक, बायोटिक की वजह से क्या होता है, बायोटिक भी एक बहुत काफ़ी इम्पोर्टेंट जो है, है विटामिन, काफ़ी इम्पोर्टेंट विटामिन है बायोटीन, जिसकी वजह से नर्व डिसो-, डिसऑर्डर्स होते हैं। एंड एस्कॉर्बिक एसिड, ये तो आपने पढ़ा ही होगा। Ascorbic acid, vitamin C, scurvy रोग जिसकी वजह से क्या होता है, स्कर्वी रोग होता है। एंड टेन जो है वो क्या है? विटामिन ए रेटिनॉल। अभी जो है रेटिनॉल हम अभी पीछे पढ़ा था तो उसमें क्या था कि नाइट ब्लाइंडनेस, जिसकी वजह से क्या हो रहा है? Night blindness and vitamin D, vitamin D calciferol, calciferol हो रहा है। कैल्सीफेरोल ये किसके लिए है? जैसा कि हम पढ़ चुके हैं, ये भी रिकेट्स के लिए रेस्पॉन्सिबल होगा। And vitamin E, vitamin E होता है किसके लिए? ये होता है फर्टिलिटी के लिए, फर्टिलिटी Disorder के लिए। टोकोफेरोल जिसका नाम है फर्टिलिटी के लिए होता है, फर्टिलिटी Disorder के लिए। And sterility in males and abortions in females, sons in females. And vitamin K, vitamin K क्या है? विटामिन के फाइलोक्विनोन, फाइलोक्विनोन इसका नाम होता है, ये आप लर्न कर सकते हैं। एंड इसकी वजह से क्या deficiency से कौन सा डिजीज होगा? वो होगा ब्लड क्लोटिंग, जिसमें क्लोटिंग नहीं हो पाती एंड, uh, काफ़ी ब्लड निकल जाता है, ब्लड क्लोटिंग जिसे हम कहते हैं। एंड आई होप कि आपको ये सब समझ में आया हो, आप यहाँ से लर्न कर सकते हैं। एंड ये भी एक टेबल आपके सामने है, ये दी हुई है एंड इसे आप एक बार देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। एंड लास्ट में ये, ये कुछ डिजीज़ हैं जैसे कि हम पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन एक बार और पढ़ लें ताकि हमें और अच्छे से लर्न हो जाए। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे दिया हुआ है vitamin A night blindness, vitamin B beri beri, vitamin B two ariboflavin, vitamin B three पले, पेलेग्रा, पेलेग्रा, प्लेजरा जो भी आप बोलना चाहे, pellagra. And vitamin B five paraesthesia and vitamin B six anaemia, vitamin B seven dermatitis enteritis and vitamin nine, vitamin B twelve megaloblastic anaemia. I hope कि आपको जो है समझ आ रहा हो कि किस तरह से ये हमें लर्न करनी थी। ये आपको सभी विटामिन्स एंड उनकी deficiency से होने वाले डिजीज़ के नेम है। एंड इसके बाद आता है scurvy. Scurvy vitamin C, vitamin C की वजह से क्या हो रहा है? विटामिन सी स्कर्वी के लिए एंड स्वेलिंग ऑफ गम्स, जिसमें गम्स जो है काफ़ी स्वेलिंग हो जाती है उनमें। Vitamin D rickets and osteomalacia, osteomalacia किससे, मतलब ये भी जो है हड्डियों से, बोन से, इनसे रिलेटेड है। विटामिन ई की वजह से हम पहले अभी हमने पढ़ा था कि लेस फर्टिलिटी मेल्स में, फीमेल्स में एंड ये सब देखने को मिला है। विटामिन के क्या हो जाएगा? Non, non clotting of blood, ब्लड की क्लोटिंग नहीं हो पाती, non clotting of blood vitamin K की वजह से। आई होप कि अब आपको सभी जो है समझ में आ गया। तो फ्रेंड्स अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपको कुछ भी थोड़ा बहुत भी हेल्प कर रही हैं तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें and subscribe now please friends subscribe करें एंड मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो किस तरह की है, कितनी इनमें जो है अभी कमियां हैं, क्योंकि जब आप मेरी हेल्प करोगे, अपनी हेल्प करोगे, तभी हम जो है एक साथ ग्रो कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स प्लीज़ आप जो है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि मैं नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर बनाऊं एंड मुझे कितना इम्प्रूव की और ज़रूरत है एंड आपको जो है क्या और इन वीडियोस के अंदर किस तरह का जो है पीडीएफ चाहिए, आप ये मुझे कमेंट करके ज़रूर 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 बताएं। So friends okay bye and thank you friends.